वेल्कम टू हेदराबस सर अखबार में मेरा फोटो कितना मस्त है ना सर मैंना आपकी फाइल देखिया सर छे ट्रांसफर्स चार प्रमोशन्स और सैथिस एनकाउंटर आपके अंडर में काम करने के लिए तोपी पर लगे तीन शिरोपर गर्व नहीं है मुझे बलकि आपके सा 24 गंड़े गर्व के साथ घूमना है सेटी में ट्राफिक कुछ ज्यादा है सर तब तो क्रिमिनल्स भी ज्यादा होंगे प्रमज गया सर अपने शहर का क्रिमिनल है पप्पू है पपू लगे biscुल नहीं है की लगा है सर अबगड़े!! लगुल नहीं हुड़े!! तेखिर ले! तो मुझे कीमत होगे या मरोगे देतो मैं लाके देतो सनो मुझे जो भी चीज अच्छे लगती है वो मेरी हो जाती है अब ये फैक्टरी मेरी है समझ गए बायो डाटा तो अच्छा है मगर इसका बॉस तो बैक्राउंड में चुपा है ये तो सिर्फ इस शहर में अपना राज चलाता है नैशनल लिवल पे जिसका सपोर्ट है वो को है दादा ये है मदन दादा का होलेंड सोल ये है बबबर दादा का राइट है ये दादा का चोटा भाई अगर दादा गन निकालता है तो ये उसमें बुलेट डालता है और ये है दादा पुरा का पुरा वन मैं शो युमन ट्राफिकिंग ड्रग्स कसिनोज मनी लैंडरिंग वेपन्स और जितने भी लेगल बिजनेस है ये सब करता है जो भी इसके खिलाब जाता है ये उसे मौत के घाट उतारता है अब मैं आपके बारे में सब कुछ समझ गया सर आप इस पपू से एंकाउंटर शुरू करके उस दादा को फिनिश करोगे एम आ राइट सर कूल कूल इस स्टार को देखकर इतना ज्यादा उचलो मत सिंसिरली ड्यूटी करोगे तो अपनी जान गवानी पड़ेगी और अगर सिंसिर होने का ढोंग करोगे तो प्रमोशन्स मिलेंगे सर हम उन क्रिमिनल्स को मारेंगे या नहीं उनकी मौत तो पक्की है अगर प्राब्लेम है तो सोलिशन भी हो इस पको का खाता बन करने के लिए बुलेट की नहीं मिसाइल के जरूरत है और वो मिसाइल कहीं न कहीं तो जरूर होगा ये फिफ्ट प्लोर और सिफ्ट प्लोर की कनेक्टिविटी कैसे लिए बुट मॉर्निंग राव भाई क्या हाल चले गौतम कंस्ट्रक्शन्स और बिल्डर्स बहुत अच्छा इस फिल्ड में तुम्हारी फैमिली का बहुत बड़ा नाम है आप को है फरत कंस्ट्रक्शन फ बहुत बड़ गया है ना तो मैंने सिमेंट के जगा पर मिट्टी मिला दी और मेरी बदनामी के वज़े से एक भी फ्लैट बेबी का मैं समझा नहीं अगर इस पर साइन करोगे तो मेरे कंस्ट्रक्शन के साथ गौतम का बोर्ड लगा दूंगा और फ्लैट आसानी से बिग बस इतना ही चाहता हूँ बड़ी आसानी से साइन कर दिये मुझे लग रहा था कि बंदुग दिखा कर साइन करवाना पड़ेगा इसने बड़ी आसानी से साइन कर दिया आपमें यही तो खासियत है तुनो, साइन तो असानी से हो गया, लेकिन पेपर बाहर लेकर जाना असान नहीं है अच्छा, तो तुम मुझे यहां से बाहर नहीं जाने दूगे पेपर गेट के बाहर लेकर चले जाओ, तो तुमारा हो गया गेट या स्टेट? गेट पार्क कर लोगे तो स्टेड भी पार्क कर लोगे समझे दुबारा कह रहा हूँ गेट गेट कोल्ड रहा हूँ रुजे पॉल्ड रहा हूँ रहा हूँ अरे पुरादे इसे अरे पुरादे इसे लुप Lexi के कुरादे बुबाय हूँ खुरादे इसे कौन है यह लोग जो गौतम से मार खा रहे हैं वो वो बिल्डर भरत राजपूत है कौन है दो शेर और सुनामी देखने के बाद ये पूछना की हू आर यू हाव आर यू तो बहुत ही आसान जवाब मिलेगा समझ गए चलो निकलो चलो निकलो का क्या मतलब है मैं पेपर के साथ ही बाहर जाऊंगा समझ गा ना पेपर्स पर साइंग करा लिया चलो वो भी ठीक था पर उसे बाहर ले जाने की गलती मत करना वरना तु मुझे धमकी दे रहा है क्या अभी देख में तेरा क्या करता हूँ दिगरेट दे रहे जलो ने मुझे फिर क्यो मारा अब क्या गलती की जो मारा तुने दुम्रपान करना और शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक होता है मेरी सिगरेट मेरा लाइटार मेरे फैफड़े तुझे क्या प्रॉब्लम है इसे पॉब्लिक प्लीस में शिगरेट पीना गलत है हाँ या ना गलत है या नहीं यह विग्यापन तो हम पूरे टीवी में देखते तुने पूरे देश की जिमिदारी लिए क्या अपने मर्जी से मारना शुरू कर दिया किसको इनको इसको क्या बॉस आप समझें नहीं क्या यह सिग्रेट के लिए नहीं यह पेपर के लिए मार रहा है यह बहुत खतरनाक है इसके दिमाग में कुछ और है और मुझ से कुछ और बोलता है एकदम सही का मेरा कैरेक्टर ही ऐसा है मेरे दिमाग में कुछ और होता है मगर मैं बोलता कुछ और समझ गया है तो अब क्या करूं मैं समझ गया भाई अबक्रमिर मैं एनिया आ तो आले है झालेओ और रहिंजा झाले जत आ ऐसा है जिए्या जारखुआ करें पोली आ, आ पाहिए कि 谷्क्रुटर उर्ब всегда दोंकर पनाईफूSt दआ हो न बाम राम्हरे best तरो मैं हु तेरा फैन रामा तेरे ही नाम काहे मुझे को साहारा रामा रामा हरे राम लीला तेरी अजब रामा तुझे है तुझ को रामा जगी सारा और जीत लिया लंका तुमने मेरे राम जी लाम जी के रस्ते पे चलता मैं हूँ मैं तो दोस्ती पे यार चान लुटा दूँ सचे दिल से मैंने सब का भला जाहा फैन हूँ मैं तेरा फिरो तू राम मेरा तेरे ही नाम मैंने मेरा ये जीवन किया ना लू टेंशन कर लू एक्षन तेरे ही नाम लेके हर मुश्कल से लड़ा मौला को सलाम करता हूँ बाबा को प्रनाम करता हूँ और खुश रहे सब मुझसे ऐसे काम करता हूँ सती राहों पे चलता हूँ खतरों से न मैं तरता हूँ और बाजुओं में ऐसा जोश मैं भरता हूँ और यारों की रक्षा भी मैं करता हूँ और खुद्दारी है मुझे में मैं न चुकता हूँ न तर्ड मुझे को जब सर पे हाथ दामा तेरा है पैन हूँ मैं तेरा फिरो तू दाम मेरा तेरे ही नाम मैंने मेरा ये जीवन किया ना लू टेंशन कर लू एक्षन तेरे ही ताम लेके हर मुश्कल से लड़ा कर दो सकते हैं झाल झाल यह क्या यह क्यूं शर्पा रहे है शरम तो हमें आनी चाहिए थो इसकी मा का साखी नाकम क्या पागल्पन बस प्रैक्टिस खातम जजमान दुनिया में शादी की प्रैक्टिस करने वाले पहले इंसान आप है पंडेत, मा डालूँगा तुम्हारे बॉड़ी का एक भी पाट नहीं मिलेगा शादी का मतलब है दुल्हन का हाथ धीरे से पकड़ना गल्ले में मंगल शुत्र पहिनाना उसके मांग में सिंदुर भरना इट्स फीलिंग भाई वो सीडी भी मंगाने क्या जिसलिए आपकी स्वागरात की प्रैक्टिस भी हो जाएगी अरे यार वो लड़की दुसरे से प्यार करती है जानते भी भाई उससे शादी करना चाते है पता है मुझे शक है ये शादी हो गी या नहीं जान दूनिए मुहर्थ का समय निकला जा रहा है कन्या को लेकर आईए देखो तुलन बिल्कुल मालकी जैसी लग रही है अरे ये क्या है ये कौन है भाई वो मेरी दुल्हन भगागा नहीं ले गया इजद क्यों वाट लगा दी पकड़ो उसे या साइन कर दीजे प्लीज व्ललबस यरा तंक यू बल लुप धिचे सीता की शादी राम के साथ हुई थी ये पूरी दुनिया जानती है और मैं यहां का रावन हूँ इस आदमे को पहचान लो मुझे इसे मारना है उसके बाद ही मेरे दिल को ठंड़क पहुचेगी और जब तक मैं जिन्दा हूँ ये बदनामी मुझे तिन रात दताती रहेगी तुम से बदला लेने के लिए मैं तुम्हारी फैमिली को बहुत टॉर्चर करूँगा ये मेरा तुम से वादा रहा तुमने मेरी बेईज़ती की है और तुम्हे इसकी सजा जरूर भुगतनी पड़ेगी तुम मरते दम तक मुझे याद रखोगे क्या चैलेंज किया तुमने मुझे पप्पू गल्ती से भी अगर तुमने मुझे चुआ न तो कोमा में चले जाओगे और अगर तुने मेरी फैमिली को टच किया न तो तुझे अर्थी पर लेटा आऊँगा पर अगर तुने मेरे दिल को टच कर दिया न तो बात बनेगी जिन्दगी बार याद रखोंगा तुझे लेकिन मुझे एक छोटा सा डाउट है जो लड़की किसी और से प्यार करती है तुम उससे शादी करना चाहते हो और जिस लड़की से तू प्यार करता है उससे अगर मैंने शादी कर ली तो तू क्या कर लेगा उल्लू के पठे अपने मू का वॉल्यूम मत बढ़ा वरना स्पीकर फोड़ दालूंगा देख लूंगा तुझे तू सिर्फ देख सकता है मुझे रोक नहीं सकता याद रख ले अपनी मेमरी में सेव कर ले मेरी मेरी में जगा नहीं है तू ही अपनी मेमरी में सेव कर ले ना उसमें वाइरस कब डाल दूंगा पता ही नहीं चलेगा चल निकाल वाह क्या डायलोग मना प्रिजिस्टर आफिस के साम नहीं पहली बार वन आप दी बैस्ट चालेंज है हाँ तो जिन्दगी में जिस लड़की से प्यार करेगा तेरी उस लड़की से ये शादी करेगा और ये तेरी वो हालत करेगा के जिन्दगी बार याद रखेगा तु ये तो एक फूल दो माली वली बात हो गई मैं तो तेरा बहुत बड़ा फैन हो गया है मेरी भी लाइब पूरी तेरे जैसी है ऐसा आत्मी कभी टकराया ने और तेरे जैसा आइडिया है ने कमाल के हो भाई तु भगवान पैसले के लिए इंतिसार कर रहो मैं हाँ एक इंच कम हो गया अब जीरो साइज के तरफ बढ़ूंगी पिफ्टी कमेंज एन हंडर लाइक येस डैडी सेलफी दी जीजा जी सेलफी गुद मॉर्निंग मॉम वेरी गुद मॉर्निंग मेरी बेटी भी कमाल की है बाहर फट्रोग्रफी करती है और घर में सेलफी लेती है आगर तुम्हारा गोल क्या है शारुक खान फिल्मों में एक्टिंग करता है और आईपियल टीम भी मेंटेंड करता है आमिर खान हीरो भी है और बिस्नेसमैन भी और शत्रोगंसना हीरो और पॉलिटिशन भी तो मेरा बी ऐसा ही है सेलफी मेरी होबी और फोट्रोग्रफी मेरा पैशन ओके कुमाँ कुमाँ निखिल स्माई कितना तयार होकर तुम कहा जा रही हो तुड़े इस नन दूस्टे मेरे फोट्रोग्राफ्स के लिए श्प्राइस मिलेंगे रहने दो जब से कैमरा लिया है मैं यहीं सुन रही हूं लेकिन आज का दिन खास है आज मुझे प्राइस जरूर मिलेगा नियच्छी फोटो है क् never before, never after Welcome to 26th anniversary of National Photographer's Club This year Best Photographer Award goes to Miss Nandini Thank you sir Wow One selfie वाव, एक्साइटिंग, ये प्राइस तुम्हें किस पोटो के लिए मिला? कि वो दिखने में कैसा है? मैनली है, या तुम्हारे पापा जैसा है? अच्छा दिक्ता है, या तेरे जीजा जीसा दिक्ता है? मैंने तो उसे देखा ईनी, क्या कहा? नहीं देखा उसे? वो तो उधर मिस हो गया, लेकिन लाइफ में मिस नहीं होगा मैंने तो तैकर लिया है जिस हाथ ने वो फ्लैक पकड़ा था उस हाथ को मैं लाइफ लॉघ पकड़ू दी मैंने उसे प्यार उसका हाथ देकर नहीं किया उसके दिल में हमारे देश के फ्लैक के प्रती, रिस्पेक्ट और तेश भक्ति के लिए किया है उसके लाइफ में आने से पहले ये प्राइज मिल गया आएगा तो क्या होगा? चलू ना, चाकर उसे डूढ़ते हैं उसे कहां डूढ़ोगी और कैसे डूढ़ोगी? डूढ़ोगी, उसका नाम गौतम है ए गौतम, वेर आ यू मैन? चान नशी, ना कोई तुच्चा है कहीं ओ मन्चली, मचा दी तूने खलबली तू दिल को ना यार तोड़ देना कभी ये रूप में तू लगे है दिल नशी लड़की तू मस्थया ते हुआ है प्यार लड़की तू मस्थयार ते हुआ है प्यार I love you, यार तू लावर बड़ा है प्यारा इस दिल को चुड़ा लिया है तूने यारा लड़का तू मस्थयार ते हुआ है प्यार झाल झाल छीजी दिल में बस तुम हो, नज़र में भी तुम हो, मैं तेरे बिन्न धूरा, मेरे जान में भी तुम हो अंजाना दीवाना लड़का तू मस्ताना लुक तेरा है प्यारा उमेर जाने जाना लड़का तू मस्त यार है है हुआ है प्यार लड़का तू मस्त यार है है हुआ है प्यार जान शी न कोई तुच्चा है कहीं ओ मन चली मचा दी तूने खलबली तू दिल को ना यार दोड़ देना कभी ये रूप में तू लगे है दिल नशी लड़की तू मस्थ है यार फे हुआ है प्यार लड़की तू मस्थ है यार फे हुआ है प्यार भाई मैंने देखा ये लड़कियां उस गौतम से प्यार करती है आज महल गिफ्ट में दिया मतलब उसकी लवर ही होगी हाँ भाई को लवर ही अपनी प्रेमिका को गिफ्ट दे सकता है मेरी होने वाली दुरहन को भगा कर ले गया और वो इतनी लड़कियों से प्यार करता है मैं खुद उसे यहां लेकर आजा लो इडना प्पु भाई ने नहीं उस मोटू ने किया है क्या रहा है मोटू तेरे अंदर गयाज भार कर तुझा पंक्चर कर दूंगा और तुम किसी के साथ भी चलिया होगी मुझ में कोई कमी है क्या तुम तो कुछ करते ही नहीं हो जा तुम किसे उठाया पताओ अपने यहां सर आपको बोलड़की नहीं तो आपने मेरे दिल के टुकडे मेरी पत्नी को उठा लिया क्या सार मेरी इंदगी पर बाद करके रख दिये अब मैं किसे मोधी घाऊंगा ऐसा कुछ नहीं हुआ फैन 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 करके आपने तो मेरे पं सच में कुछ घ्या नहीं ना यह ले आपन दोनों मस्ते फीक कर घर में एंजाइ करते हैं तुम लोग सबसे पहले चेक करो कंफर्म करो उसके बाद किसी लड़की को उठाना क्या उसके जिन्दगी में कोई लड़की नहीं आएगी एक कुमार मैंने कभी भी तुम्हें लवर की नशे से नहीं देखा तुम्हें हमेशा अच्छा दोस पांदी थी तुम सारी लड़के आइक जैसी होती हो गिफ्ट देने पर लवर समझती हो आई लव यू बोलने पर फ्रेंड बोलकर निकल जाती हो मेरी बात मनोगी या मैं यहां से कुछ जाओ तुम जल्दी से नीचे आजाओ तुम्हें गले लगाकर आई लव यू बोलोगी ठीक है ना देर मत करो जल्दी आओ तुम एक लड़की को जबरदस्ती आई लव यू बोलकर उसे मजबूर कर रहे हो और चाहते हो कि वो तुम्हारी धंकी से डर जाए और अगर बेचारी ने तेरी बात नहीं मानी तो दुनिया के सामने वो गलत हो जाएगी है ना उसे बचाने के रिए मैंने यह सब किया तुम्हें पता लाव क्या होता है? मुझे भी नहीं पता लेकिन वह बहुत ब्यूटफुल फीलिंग होती है चीप ट्रिक्स मत करो सॉरी सिष्टर कम ओन नंदू ने एक बक्रे को बचाया इंप्रिसिव लेकिन लेकिन मुझे कौतम नहीं मिला वह मुझे कब मिलेगा शेहर का हर मोहला बस्टों पर भी ढूंडा ओहो बस में करो अब ओडर तो दो ओके सुन कापुचीनो पीएगा ओके टू कापुचीनो प्लीज त्री कापुचीनो रोड़ा बाज्यू में अटिये क्यों बेटा कॉफी इतनी ठंडी कि यो लग रही है अपने लेकिन कॉफी कोफी नहीं चाहिए तो होट कॉफी और्डर कर दो कॉफी गरम चाहिए गर्मी के मौसम जैसी गरम चाहिए ओके सर हे नंदिनी तुम्हारा गौताम मिल गया जिससे तुमने बिना चहरा देखे प्यार किया उसके हाथ की फोटो है कोफी बहुत गरम है देखा ना मैंने कहा था ना स्टेफ बाइ स्टेफ में उसके और नज़िक आ रही हूँ डेफिनिटी गौताम मुझे मिलेगा ही मैं जिस लड़की से इंप्रेस्ट हूँ वो पहले सही मुझसे प्यार करती है बहुत ही सप्राइजिंग है मैं उसे सप्राइज देता हूँ कोरियर फ्रम गौतम दीदी हाई हाई दीदी आज 11 बजे जेवियार पार्क पे गौतम आपसे मिलना चाहता है आज 11 बजे जेवियार पार्क में गौतम से मिलने वाली हूँ यस गौतम ये गौतम होगा तो अच्छा आगा ये गौतम होगा तो अच्छा आगा गौतम ये इस इस मी गौतम कृष्णा नेरे दादा का नाम गौतम राजु पितादी का नाम गौतम महान मेरे भाई का नाम गौतम गंभीर टोटल गौतम ही गौतम गौतम फैमिली उस देन आपने एक फ्लैग पकड़ा था नहीं वो मैंने मैं एक भारतिय हूँ और भारत का जंडा पकड़ना मेरा धर्म है ये तो जंडे के साइज का है ये मेरा दामाद बनेगा ची नंदिनी की बुरी चोइस ची इस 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 माई गिफ्ट टेक दिस फर्स्त मेजिंग सेकेंड गिफ आए मीन फर्स्त गिफ्ट है चांकनी की जरुवत नहीं टेक दिस भरपूर जेल फिलो एंज्वाइ करो सिर्फ मैं ही बात किये जारो तुम कुछ बोली नहीं रहो बात करो टॉट सम्थिंग या अब मैं जाओं मैंने बोला बातें करो तो पुछ रहें जाओं आल राइट यू केन गो यह कैसा पागल था ये गौतम फेस पर इतना कंफिजन क्यों है और इतने क्वेस्चिन मार्क्स क्यों है तुम्हें जवाब चाहिए हां चाचा कॉन चाचा मैं लवर बॉय हो या ओफिस बॉय मेरी लव स्टोरी में तुम ने एंटरी क्यों ली पता है क्यों? मैं जिस लड़की को भी पसंद करता हूँ मेरी होनी चाहिए मुझे शाप में जो भी पसंदे उठा लेता हूँ और जब तक मेरा मन नहीं भर जाता शॉपिंग करता हूँ किसी का पर्स पसंद आया तो पर्स उठा लेता हूँ नेकलेस पसंद आया तो नेकलेस उतार लेता हूँ, ये मेरा टैलेंट है Easy money, crazy things, care of address मतलब, मतलब तुम चोर हो मतलब तुम चोर हो, पूछ कर मेरा मजाग उडाते हो कोई चोर नहीं होता, क्या विनोद खन्ना हेरा फेरी में चोर था, क्या मता बच्चन डॉन में चोर नहीं था मैसे देखो तो, नंदनी भी चोर है उसने मेरे दिल को चुराया है ये चोरी उसने कब की? कुछ दिन पहले की बात, मैं अपने धंदे पर निकला था कि मैंने देखा कि उसकी चमकती हुई ना भी मुझे डिस्टरप कर रही है फिर मैंने डिसाइड कर लिया, कि वो चमकती चीज और नंदनी दोनों मेरे क्यों मैं शारुख खांग जैसे लवर बॉय नहीं बन सकता? क्या मैं प्यार नहीं कर सकता? जरूर कर सकते हो, लेकिन इस उमर में बातरूम में फिजल कर हाथ पर तुड़वा कर हॉस्पिटल नहीं जा सकते तो प्यार क्या करोगे? मैं तुझे वोन कर रहा हूँ, अगर तुने नंदनी की तरफ आँक उठा कर देखा तो आँखे नोच लूँगा अगर बात करने की कोशिश की तो जीप काथ दूँगा, और कुछ किया तो बॉड़ी के टुकडे-टुकडे कर दूँगा बी क्यारफुल इस बुड़े को जवानी का जोच थोड़ा ज्यादा है, देखते हैं अरे, जब से हम लोगों ने उसे देखा तो सारा गर हॉस्पिटल बन गया नहीं, हमें ना वो चाहिए ना उसका कोई गिफ्ट चाहिए हलो, हाई, नंदनी, वील मीट एट सेवन अ क्लॉक, सेवन हील्स, हाड रॉग, ओके बाए जानू, मुझे पाप में बुला रहा है वाट, हाँ, पाप, वो तो दादा की उमर का लगता है, उसके साथ पाप जाओगी झाल झाल हाई झाल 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 तो तुम्हारा क्या हुआ वो अरत विदेशी है तेरी तो कुछ लगती नहीं है तो मारता क्यों है अरे अंकल एक इंसान दूसरे इंसान के काम कब आएगा अरे मैं कुछ बोलो और तू कुछ बोल रहा है पहले मेरी बात का जवाब दो तो पता ना तू पुछना क्या चाता है मान लो मैं वो इंसान अब इस लड़की को छेटने की कोशिश करो यह बहुत गुमा फिरा के बात कर रहा है इसको देखले देख एएएaut donuts पारा इसको से धिए पारम है एएएएएएएएएएए इसको, कि नि पारो पता रहा है न किसमा बात्पा दूल्द माइए प्योंगे इसको आंटेखले को मैं यह झायाझारे क्या हुआ इस जैकेट की बोली लाख रुपए से मामूली जैकेट का इतना मांग रहे हूँ अभी तो बस धुलाई का टेलर दिखा है जो इस जैकेट को खरीद का है उसे पहन लेगा उसकी जान में बख्ष दूँगा और आखी लोगों को हैं पाट लो यहां पार चोड़ वूड़ होई उसके पैसे जैकी सब्सक्राइब बाई बढ़ाए बहाए बहाए या मुझे वो टेंशन हो रही है अरे ठेंशन किस बात की खेल में हार जीत तो होती रहती है लेकिन तुम हिंम्मत बिलकुल मत हार ना तब ही तुम जीतोंगे ओके भाईया मैं जरूर फाइनल में पहुंचूंगा और फाइनल में आपको आना ही होगा और आप भी मुझे कोच करेंगे कोच की फिक्र तुम मत करो प्लाइट का टाइम हो गया आप जाओ मैं बात तो करनों पिताजी चलो आओ अनॉंस्मेंट हो रहा है ठीके जाब ऑल देबस्त ओके भईया बाई जाओ आट चाचाचा अब मैं आपको बिना बताए प्लीज करूंगा प्लीज चाचा, मुझे माफ कर दीजे, प्लीज मुझे माफ कर दीजे, चाचा फूल डाउन, उस दिन निस से परिचे करवाय था न, पब में विश्णू, विश्णू देश पाणने फ्रेंड्स को हेल्प करने के लिए, इसका हेल्प लाइन है, बताओ, प्रॉब्लम क्या है? मेरा नाम, अरे क्या नाम नाम लगा रखा है, चलो जाओ, जाओ, जाओ यहां से, चलो, अब जल्दी बताओ, टेंशन में क्यो हो, क्या बात है? यह मेरी जिंदगी का सवाल है, चाचा, जमीन, आस्मान, एक हो जाए, यह चाहे सागर में पानी सुचा है, ठीक है, ठीक है, यह बताओ, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, यार, चाहे पूरी दुनिया मेरे खिलाफ हो जाए, मुझे गौतम से मिलना है, यह कौन से बड़ी यह क्या करें, मैंने कम मर्डर किया, वो जाचा, मैंने, तुम्हारी गर्दूत है, हाथ में इतनी बड़ी तलवार लेकर, मंचूरों की बस्ती में, एक आजमी को दोड़ा दोड़ा कर, दिन दहारे, और इपबलिक के सामने, उन्सके दर को उन्सके पदल से हरक कर दिया दा तुम ने उसके गले को कर्दू समझ के काट दिया, अरे उसका सेर था सेर, वो, आप मेरी आदा जानते है ना चाचा, प्यार के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, किससे इतना प्यार करते हो, जो इतना बड़ा रिस्क लिया, मुझे उसके गले की चेन अच्छी लगी, तु गले से चेन चीनना चाहिए था, चेन के लिए गला काट दोगे क्या, चे, मुझे आइडिया ही नहीं आया, आपकी बात सही लगी चाचा, अगली बार मैं भाई करूँगा, तेरी तो, मेरे लॉयर आपसे बात करेंगे, मरने वाले जज्ज थे, मरने वाले जज्ज था, जि ने किया है सर, उस दिन में रेस्टरांट में इस ही ने मार पीड की थी सर, इसे अरस्ट कर लीजे सर, मुझे चाने लीजे सर, पकरा उस लेमत सर, पकरी पकरा, येस! I love you, मेरी जानम चाहता हूं मैं तुझको, I miss you, oh हमदम मैं प्यार करता हूं तुझको I love you, oh सजना, oh माहिया, oh साथिया, मेरे जानिया, है देखा मैंने तुझको, जब से तेरा हो गया है दिल भीवाना, मुझे तुझ से इश्ख हो गया I love you, oh सजना, oh माहिया, oh साथिया, मेरे जानिया, है देखा मैंने तुझको, जब से तेरा हो गया है दिल भीवाना, मुझे तुझ से इश्ख हो गया दिल में है एक मेर, तु ही बस माहिया, तेरे ही साथ मुझे है जीना, तेरे जिवना कही मुझे है जाना, तेरे ही संग मुझे हर पल रहना I love you, मेरी जानम, चाहता हूँ मैं तुझको, I miss you, oh हमदम, मैं प्यार करता हूँ तुझको I love you, oh हमदम, मैं तुझको I love you, मेरी जानम, चाहता हूँ मैं तुझको I miss you, oh हमदम, मैं प्यार करता हूँ तुझको Oh सजना, oh माहिया, oh साथिया, मेरी जानिया है देखा मैंने तुझको जब से तिरा हो गया है दिल दीवाना मुझे तुझसे इश्क हो गया हुआ है प्यार को न तुझको कि बापि नरीdadeिव लुक नुए पिष। पपु भाई के छोटे भाई लोग यहांनी की आपके देवर आप दीप में बैटिए हमारे घर पर चलिए और हमारे घर में दीप छलाए जले Sum मैंने इसे फोन करके पुलाया है अरे अपन का इजट का सवाल है यार उस लड़की को हाथ भी मतलगा ना मेरी इम्मत और मेरी ताकद यहीं पर बैठिये सब लोग आपस में लल्लो मैं एमपेर बनूगा जो खड़ा रहेगा वो लट खाएगा जो गिरेगा वो गोपर खाएगा यह कैसा पागल बेवड़ा है भाईया आपकी नजर में अमारी को इजट है की नहीं अरे जब दो को मानने चले आते हो आज क्या बेचने आयो सॉक्स, रुमाल, गंजी, चड़ी, जो चाहिए बोलिये हम तुरंत खरीद कर यहां से चले जाएंगे तुम ड्यूटी पर हो इसलिया नहीं मारूंगा तो इस लड़की को ले जाए लेकिन एक कंडिशन है कैसी कंडिशन भाईया अरे जब देखो तब कंडिशन सामने रख कर सकते हैं फारत करता फेया अपने तुछ बाभी को यहां से लेके जाओं तो तो च्या गलत काम किया तो ByAY क्यों मारा अउझे कनना नों बाभी को गाड़ी पिछा पता है उसके बाद क्या हुआ था कि मुँ रो रही हो सुझा पता ते्री वज़े से उसकी माँ विचारी उस लडगी को लोरी गाकर सुलाने की कोशिश कर रहे पर वो सु ही नहीं रही है तो उसे ले जाने से पहले इस लड़की को सुलाऊ मैंने कहीं भी इस तरह का सेटलमेंट अपनी पूरी लाइफ में ने देखा अभी सुला दूंगा इसे, हम सब लोग मिलकर इसस सुलाएंगे आजा बैठी क्या हुआ भाई, बच्ची को लोरी सुना कर सुला रहा था तुझे आता है क्या आपना थिद्ध अला आजारे निंदिया आ जारे आके मेरी मुनिया को नींदमे ले जारे आजारे आजारे चंद प्रणा पे आजारे … तो बबदकर ये क्या गा रहा है लोरी आइसे गाए जाता है इद्धर ला अह मेरे देश की दर्दी सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की दर्दी मेरे देश की दर्दी सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की दर्दी अबे, बच्ची को लोरी गाकर सुलाने कहा था तु जोर-जोर से देश भक्ती का गाना गा रहे है, वहाँ देख जानना पसंदा है? जानना पसंदा है? जानना तो दुबारा वापस नहीं उठेगा इनके माक्याक पी कर सोना ही अच्छा है अवे सिब्याई पिछले साल तुम्हारे दो साती मारेगा और अभी तक मारने वाले हरेश्ट नहीं हुए और होश्यारी करने वाले सुनामी में बहे गए सागर के खिलाब कोई केस नहीं बनता है उनकी मौत का जिम्मेदार मैं ये बाते बहुत ही कम लोग जानते हैं मुझे मार कर तुम लोग भी नहीं बच सकते उपर भगवान देख रहा है अरे ब्योकू भगवान हमेशा बलवान का पक्ष लेता है शेर जब शिकार करता है तो वो हमेशा शेर का साथ देते और सुन शिकार शेर को मानना चाता है तब भी भगवान शेर का ही पक्ष लेता है तुम भी शिकार बन सकते हो और मैं हमेशा शिकारी ही रहूँ हैपी जन्नी टू माइफ्रेंड हैपी जन्नी नमस्ते सिपी साहब मेरा नाम पप्पु है और मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ है क्या बखवास कर रहे हो आपकी बेटी जिससे प्यार करती है उसके साथ मेरी ठसन है उसके लाइफ में आपकी बेटी गई इसके लिए यहाँ आया हूँ उसकी चैलेंज का जवाब देने मैं यहाँ आया हूँ और यह भी जान लीजिए कि आपकी बेटी कैसी दिखती है मैंने उसे देखा नहीं हमी आ गई है भाई आई उसके आइटम यह है क्या देखो एसी पी तुम राजी हो गए तो शादी और फिर हनीमून और राजी नहीं हुए तो हनीमून और फिर शादी तुम्हारी बातों से दो बाते मेरी समझने आ गए पहली मेरी बेटी किसी लड़के से प्यार कर दिये दूसरी तू मेरी बेटी से शादी करना चाहता है अकर मेरी बेटी तुन से शाधि करने के लिए राजी होती है, तो मुझे खुशी होगी, लेकिन तुमारी मदद करने से मेरा क्या पर आपको क्या चाहिए? टी जी पी टी जी पी पहले शाधी की डेट फिक्स करिए दादा, ACP के बेटी के साथ मेरी सगाई फिक्स हो गई है, आपको आना पड़ेगा अरे पपू, इंगेजमेंट और संगीत का मनमुहाख खेल मैंने बहुत खेला है पपू अगर लड़की की मर्जी की बेना तुमने शादी की, तो तुम्हें जख्मी शेर का शिकार बन जाओगे मंडब में जाने वाला पपू, उसका इत्यास में अची तरह से जानता हूँ अब भी आऊँ, जरूरत नहीं ददा, मैं खुद संभाल लूँगा जानते हो, तुम्हारी वज़ा से कॉंट्रेक्ट हाथ से निकल जाएगा पिताजी आपको पता है क्या हुआ नहीं, मुझे कोई एक्स्प्लाइशन मत दो तुम मेरा फोन क्यों नहीं आंसर कर रहे हो, गौतम, अब मेरी लाइफ का प्रॉब्लम सिफ तुम ही सॉल्व कर सकते हो क्या हुआ नंदिरी? मेरे डाडी ने पप्पू से कॉंट्राक्ट बेसिस पे मेरी इंगीजमेंट फिक्स कर दी है तुम्हारे डाड है का? ओ, तुम मुझे डी जी पी बनाने वाले हो मुझे डी जी पी बनाना प्यार करने जितना आसान नहीं है सर, लाइफ में हर मैटर के लिए सिंपल और इजी सलुशन्स होते हैं वो तो हम है जो उसे कॉंप्लिकेटट बनाते हैं मुझे आपको डीजीपी बनाना एकदम छोटा और मामूली सा काम लगता है और कॉन्फिडेंस लेकिन मुझे पपू पर कॉन्फिडेंस है पताये क्यों? क्योंकि उसका बहुत स्ट्रॉंग बैक्ग्राउंड है और उसे माफिया का बॉस दादा का सपोर्ट है वहले ही वो गलत रास्ता अपना है लेकिन वो मुझे डीजीपी ज़रूर बनाते है अगर आप सिंसियरली ड्यूटी करेंगे तो डीजीपी बन जाए अब ये प्रैक्टिस शुरू नहीं ही और ऑलिम्पिक्स में गोल्ड मेडल जितने का सपना देख रहे हो दुम चाहते क्या हो मैं इस उम्र में दोड़ा-दोड़ा कर इंकाउंटर करू और अगर उन्होंने मेरा इंकाउंटर कर दिया तो मैक चाहे कोई भी जीते कब सिर्फ कैप्टिन को ही देते समझा नहीं बहुत सिंबल है सर आप अपनी गन मुझे दे दीजे दादा और उसके गैंग की लिस्ट दे दीजे एक-एक करके उनका इंकाउंटर करूँगा और आप प्रेस कॉन्फरेंस बुला कर कह दीजे कि यह आपने किया है ओ बन जाओंगा डीजी पी जरूर बन जाओंगा डीजी पी गो-गो-गो है देखा सर यह आत्मी नहीं मिसाइल है देखना यह कैसा दमाख है करेगा क्यों रहे अज बहुत खुश लग रही हो इंगीश में ठोने वाली है ना और देखना गौतम ऐसा होने नहीं देगा गौतम? यह हुआ जजा नंदनी के डिजाइन के हुए फोटो फ्रेम में फोटो या तो इस गौतम की हुनी चाहिए या फिर इस गौतम की यह बीच में लंगूर कौन है? जो भी हो इस एंगेजमेंट को रोपना होगा चलो अग्षब लंगो अग्षब लंगो प्रिख प्रिफ प्रिफ दिल्ग है आई अई तुो अई बन्हें दो आए एंग लाओ एंग लाओ आए हुआ एंग हुआ हुआ और तू.. आज़स्टी.. जिए ले.. आ अज़स्टी.. आज़स्टी.. अज़स्टी.. जँँ.. खाई.. कौन है वो जिसने बबर को मारा ओ येस मुझे पता था गौतब मेरे लिए और मेरे प्यार के लिए तुब कोई भे रिस्क ले सकते हो I love you I love you so much I love you too अरे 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 ये बताओ आखिर हो क्या रहा है ब्रीक के बाद बताता है विए उख सकते हुस बदेब अरे घाँ अरे थैड़ा है अब तो बता दे ये सब हो क्या रहा है भाई इस सब के लिए मैंने नंदिनी के डार को कंसर्ट किया थे मतलब प्यार के लिए तुम मर्डर करोगे मतलब उसे डीजी पे बनाने के लिए क्रिमिनल्स को मार दोगे ससुर जी ने लिस्ट दिये चाचा अब उस लिस्ट में जिसका भी नाम है उसे मैं जिन्दा नहीं छोड़ूँगा मैं समझ गया यह एक एक कुट नपकाएगा सब को लगाएगा एसीपी ने मारा है और इस तरह एसीपी को प्रोमोशन मिल जाएगा पिर यह नंदिनी से शादी कर लेगा मैं दादा के आदमियों को मारने का क्रेडिट मेरे अकॉंट में डालूँगा तो एक दिन दादा मुझे ही टपकाएगा गौतम के हाथों जब दादा आखिर में मारा जाएगा तब हम बताएंगे यह एंकाउंटर मैंने किया था इसके हें बताएंगे भगवान इसे नीचे करो भगवान दूबे मेरी बीवी ने अल्रेडी सटा दिया था इधर तु मुझे टपकाद होगे उधर उसका सिंदूर धूल जाएगा मुझे सही में नहीं बता एक मारने वाला बता सकता है दूसरा जिसने देखा वो बता सकता है और तीसरा मरने वाला बता सकता है और फिर मारने वाले को हम मारेगा दाडा का बेटा है मैं ये बच्चों के लिए तो भाई है लेकिन भाईयों के सामने बच्चा है फिर कब मिलोगे डालें जाओ जाके तुम अपनी पसंद की साड़ी करना कहा है कहा है मेरा प्यारा भतिजा जिसकी शादी होने वाली है तो आप पहली वाली शादी में नहीं आए और अभी शादी के लिए यह दो दो शादियों क्या बात कर रहे हों का अब सिर्फ फ्लैश्बैक ही रहा है तब सब बताओ के हुआ है वह देखिए आखिर तेरी शादी का प्रॉबलम क्या है चाचा कशादी करना मेरा सपना है तो तुम तो हमारे भाल नट करने के बाद में तुम पेदा हुए थे और मेरे शादी की कई पहले ही मेरे पिता की मौत हो गए थी हमारे खांदान में शादी नहीं हो सकती है लड़की पसंद है उसका इस्तमाल करो भूल जाओ बाहर आटो में एक मस्त आईटम है भेश दूं क्या चाचा आप भी ना समझ गया समझ गया मेरा ही भती जाए तुम लग इदर क्यों आया है दुश्मनों के साथ तो उस्ती करना मेरा परम सिध्धान्त है मेरा भी यहीं सिध्धान्त है सेम टू से तो हम चले को आचलो कि थी बाबर की मौत के पीछे इन दोनों का ही हात है तुम हर ये डरामा बात से बंद करो बबर को तुम नहीं मारा है मुझे पता है सब्सक्राइब जो मूह में आये बकते हो मेरी उतनी हिम्मत कहां कि मैं बबबर को मारू उससे तो अच्छा मैं नंदिनी को ही मार देता है कुछ भी बोलते हो पहले पता लगाओ उसे किसने मारा है भाईया आपके नाम से डिविडी आई है जिहार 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 अस्सलाम आलेकम पपु भाई वालेकम अस्सलाम एंगेजमेंट हम नहीं रुकवाई है मेरी शादी और अलकाइदा का क्या सम्मंद है इधर पुछो भारत के टॉप 10 टेर्रिस्ट के लिस्ट में सबसे पहले तुमारा नाम आया सुन रहे हो गौतम टेर्रिस्ट भीज के पीछ लगे हुए है आज का लिंकी बहुत चल रही है चाचा तुमारा थोब्रा देखने के बाद बिल लादन की याद आती है है ऐसे गर दिख रहा है बाई क्या बता हूँ आपको आपकी आइटम से तो वो बिल लादन की आइटम कई कुल अर्ची है अलकाइदा होया और कोई आज से तीज दिन के बाद मेरी शादी होगी स्ट्रॉंग महुर्ट निकालो एए उस दिन आ जाना बहाँ अपरे तीज दिन है मुझे अज़ा लगता है चाचा कि तब तक ये होने वाली दुलन को बहुत टॉर्चर करेंगे न जाने क्या होगा चलो हमारी जान तो बजगे तब तक हम क्या करेंगे कर लेंगे कुछ न कुछ बैंकोग जाकर एंजॉय करते हैं चली भाई भाई उन्हें रोके न भाई उ स्वाई समीeu20 वेटेमाले मेटेंगे कृते है असिस मेंूडर कं चली है मैं नीड को वरी ऐला हाई किसका घडा रहे टको नहीं जानता तू आए हई गन का दादा, what can I do for you? एक आदमी का मौरने के बाद में, उसे कौन सा पार्ट कितना देर जिन्दा रहता है, ये बात तुम मेरे को बता हूँ. इसको जिसने भी मारा होगा, तो इसका आँख में उसका इमेज होगा? नेचरली. तो उसका इमेज हमको चाहिए. हेवी बॉड़ी. इसकी आँखे जड़ से निकाल कर, रेटिना अलग करके, कैमेरे की तरे इमेज निकाल कर, उसके बाद उसे प्रिंट करके, प्रोसेस मात बाताओ हमको, हमको रिजल्ट दिखो, रिजल्ट. अब चार दिन वेट कीजिए. ये, वेट करने का टाइम नहीं है म लेकिन रेटिना से इमेज निकालने के लिए, कम से कम चार दिन लगेंगे, आप वेट कीजिए, प्लीज वेट कीजिए. ए, इरुको, सुनो, पप्पु तो स्ट्रॉंग महुरत निकालने के लिए कहकर गहीं चला गया, अब हम क्या करें? महुरत को आगे बढ़ा देते हैं वो कैसे? वो कैसे? नंदिनी की एंट्री. बाइया, भापी आ रही है. मेरे घर आई हो. लेंस के अंदर से देखा, तो मुझे वो देखाए दिया. कैमरा क्लिक करने के बाद पता चला वो आदमी ये है. लेकिन फोटो का प्रिंट तो तुम्हारे साथी होगा ना? मेरे दिल का फोटो तो इसने खीच लिया. लेकिन आल्बम तम बनाओगे. इसलिए शादी थोड़ी पोस्पोन कर दो ना? अरे, क्या बात कर रही हो नंदिनी? ये कोई पॉलिटिकल पार्टी है? जब चाहर बदल ली? ये शादी है. वो भी स्ट्रॉंग मुहरत में. आपने शादी की प्लैनिंग तो कर ली होगी न? प्लैनिंग इसकी है तुम्हारी. एई, ये मेरे होने वाली पत्मी है. मुझे क्या कर रहा है? एई, भावी को अंदे ले जाओ. ओके बाई, एह नमस्ते भावी, आईए. भावी आ गई है, अब आगे बहुत बड़ा कांड होगा. मुझे तुझ से है कुछ कहना. सुन, सुन, मेरी माहिया, दिल में तेरे मुझे है रहना. सुन, सुन, मेरी सातिया, बिन तेरे अब मुझे आए चेना. नैना, नैना, आदिल में तुझे बसा लू. नैना, नैना, तुझे पाहों में मैं बर लू. नैना, नैना, तुझे प्यार मैं कर लू. चाहूं तुझे खुद से भी, ज्यादा जान मैं मुझे से. सुचू तुझे हर घड़ी, देखू सपने मैं तेरे. पाहूं तुझे चाहा यही, दिल मेरा हर पल करे. सुन, सुन, मेरी नैना, जीना जीना तेरे लिए है जीना. सुन, सुन, मेरी नैना, जुदा जुदा तुझे से ना रहना. सुन, सुन, मेरी नैना, संग संग राहों में है अब चलना. जाने जाना किसे तेरे हर लम्हा लब पे मेरे तेरे सिवा कोई नहीं दिल में रहता है मेरे सुन सुन मेरी नैना जीना जीना तेरे लिए है जीना सुन सुन मेरी नैना जुदा जुदा तुझ से ना रहना सुन सुन मेरी नैना संग संग राहों में अब चलना कर दे प्यार की बरसाती जाहे दिल ये मेरा ख्वाइशे ये कर दे पूड़ी समा बाहों में समा दिल दिर जादू तेरा छाने लगा है मुझे पे जबे चैनी सी बढ़ने लगी अर्मा जगने लगे मेरे तेरे भीना चैना नही आजा थोड़ा पास मेरे सुन सुन मेरी नैना जीना जीना तेरे लिए है जीना सुम सुम मेरी नैना संग संग राह में अब चलना से बाहर हो गया है नंदनी यह का है नंदनी रात को तुम मेरे सपने में आए थे पपू कितना क्यूट सपना था पता है बहुत हैंसम लग रहे थे नाने के बाद मैं अच्छी तरह से लिपस्टिक लगा कर तुम्हें किस करने आई थी और कोरिडूर में यह था आगे क्या हुआ वो मुझे नहीं पता कहानी बना रही है अफसोस मत करो रात को सपने में मैं है था नहाते वक्त भी मैं ही तुम्हारे किया लेकिन आगे का जो मेंटर हुआ उसमें तुम थे क्या सौरी पपू यह मेरा फर्स टाइम है मेरी पहली गल्ती को माफ कर दो ना ऐसी गल्तियां करती रहे और हर गल्ती के बाद बुलीगे फर्स टाइम है तुचा ओके वो तु नादान है तुम तो समझदार हो अरे उ उसे लगा पपू तो उसमें मेरा क्य फॉल्ट है देख मुसे प्यार के पागल पन में मुझे पकड़ यह देखकर तुम पागल होई यह सब मुझे नहीं चाहिए तुम जल्दी से शादी की तारीख फिक्स कर दो थेट मैं आराम से बैंकॉक जा सकता हूँ तू चलेगा मे हैदराबाद से पप्पू का फोन है बोलो दैदा मैं शादी कर रहा हूँ अब यह वो शादी का पागल इधर मन रहो गया और तुझे शादी की पड़ी है शादी लोग दिवर दिमाग अगर किसी को दिमाग है तो मेरे छोटू को है पता उसने तुम्हार शहर में क्या किया शोटू इसी शहर में है लेकिन कहा शहर के बाहर पहाड़ी लाके में है सुनो मेरी शादी मेरी शादी उससे होकर रहेगी और शादी के बाद दादा के पेटी को भी देख लूँगा यहाँ छुप कर बेढ़े हो आखिर हमने तुम्हें ढूट कर निकाली लिया देखो तुम्हारा शिकार करने शेर आया है आखिर हमें तेरा प्राप कौन है आप लारे क्यों बे हमें नहीं पहचाना हम शेर है चोटू बां कर लो शादी कर लो द बबर मोर यह द liberty बहुत कपुछ मुझे पहले शादी कर लेने दो प्लीज मुझे भी मार दो शादी मेरा गोल है अरडिया टार्ट है मा एम माई लाइफ एंबिशन छोटू प्लीज हमारा लाइफ जाने वाली थी और तुम लाइफ का बनाओ क्या हुआ छोटू एक शेर है और एक उसका साथी है दोनों को मारो दोनों को मारो उसका साथी को मानने के बाद तुम्हारा साधी होगा सलमान खाना और उसकी शादी होते होते रुख जाती है अरे भतीजे मैंने का आता ना हमारे खांदाल में शादी होई नहीं सकती है पसंद आई ना यूज करो भूल जाओ बहुत सारी आइटम लाइन में खड़ी है भेज दूं क्या है है वह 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 था है शेर अकेले ही आता है यह दोनों सुपरस्टार तो नहीं हो सकते याद करो उनकी बारे में कुछ याद आया तुम्हें बताओ हाँ टैटू था उसका हाथ में टैटू टैटू था टैटू में क्या लिखा था चुपरतू हम कॉलकाता से आया है वो जिस भासा में लिखा था मेरे को समर में नहीं है बच गए अब महें तुम्हें कैसे समझाव मेरा अंदाज था वो टैटू वाला यहीं कहीं होगा तो अधिका अपना देखो देखो देखिए तैटू यह वो हाथ नहीं है एक और भी हाथ है तुम्हें तो हॉस्पिटल में उनों चेथे तुम्हें का अपना हाथ दिखा अपना हाथ दिखाने रहा है सर मुझे क्यों बारा अरे इसको देखो चीटी कर जैसा दिखता है यह मेरे कुमारे का कि अधा का बेटा है हां में क्या लगा मैं तुम्हारी इस धंकी से डर जाओंगा इंबत है तो शूट करो देखो टीक से टैटू है क्या देखो धान साहिदार टैटू है सौरी सर चाचा थोड़े फ्रस्ट्रेट हो गया प्रस्टेशन नहीं मेरे भाई फायर इंजन से फायर निकलने वाला था चाचा फायर इंजन में फायर नहीं वाटर होता है सब्सक्राइब ज्यादा टेंशन हो गई है चलिए थोड़ा अराम कर लीजिए है डाक्टर लैप उसकोल कीधर है इमेज कीधर है आ मैंने इमेज निकाल ली सब्सक्राइब किसकी इमेज गई है मेरी या तुम्हारी यह तो स्टार है चाही कहा तुमने हम बोला थाना हम बोला थाना हम को मारने वाला को छोटा मुटा शेर नहीं था बबर सेर था बबर सेर था वो शेर है शेर तुमको इसी आदमी ने मारा और रेटिना में भी इसकी इमेज है यह तो बड़ा कन्फिजिंग है गौतम यह तफ़ा कैसे हो सकता है आजकल बड़े लोग मरने के बाद वापस आते हैं माइकल जैक्सल वापस आ गया था तो शायद यह भी आ गया होंगे बाद बात तो पतेगी कर रहा है तेरा डॉट तो किलेर हो गया है यह कैसे हुआ इमेज कैसे बदल दी तुमने उस इमेज को इस इमेज से रिप्लेस कीजिए वो आतमे गन दिखा कर कहता है कि इमेज बनाओ और तुम कहता हो कि इमेज बदल दो उसने गन चला दी तो मेरी इमेज दिखल जाएगी मैं डॉक्टर लेपस कॉल हूँ ऐसा नहीं करूगा तुम ऐसा ही करोगे नहीं बदलूग जार खुजाने हो डैनरस है बदलोगे आप बदलोगे नहीं बदलूगा बदलोगे बदलूगा सुनाई नहीं दिया मैं बदलूगा क्या ब्रेन है यार इमेजिनेशन से कहीं उपर उसकी गन से बाल बाल बज़ गया हमारे छोटु सापका पागलपन देखकर मेरा बीपी हाई हो गया है हमें कैसे भी करके उनके पागलपन से बचाई ये ट्रॉंगा उनसे कहो कि वो दोनों सुपरस्टार के फिल्मों को ना नमस्ते सर क्या प्रब्लम है तुम्हारे हार्ट में हो लिया कितनी में हो ऐसा कुछ ने सर टाइटू प्रॉब्लम है इस टाइटू की वज़े से मेरी जान जा सकती है सर लेकिन उसका तो पांच रुपे में कर दिया था अरे बेवकुफ वो यंग ब्लैट था उसका खुन गरन था इसमें तिल्ली हो गया तो फिर मैं क्या करूं सर गॉड को प्रे करो अगर गॉड नहीं चाहा तो डॉक्टर साब मुझे मन्जूर है मैं 6 लाग आपको देता हू अगर उसे यहीं टॉर्चर करेंगे तो दादा अपने आप बिल से बाहर निकल आएगा मेरा कॉल नहीं उठा रहा है पप्वू तुम्हारे कॉल का जवाब नहीं दे रहा है चोटू का फोन कंटिनूस्टली स्विच ओफ है सम्टीं सम्टींगी इस रॉंग पप्वू के एंगेज्जमेंट के समय से ही यह प्रॉब्लम शुरू हुई है जरूर दोनों में कोई लिंक है हमारा नेटवक कोई हैक कर रहा है ऐसा कौन कर सकता है? कौन कर सकता है? हमारा कोई दुश्मन जरूर है, हो सकता है, वही दुश्मन ये सब कुछ कर रहा हो पहले बबबर को मारा, फिर छोटो को मारने की कोशिश की मतलब अभी उसके हिस्से का काम बाकी है उस पप्पू को फोन करो मैं उससे मिलना चाता हूँ बेलकुल नहीं मैं उससे निपटूगा मैं शेर का शिकार करके उसकी डेड बॉडी से आपका वेलकम करूगा तेरा बाप आया है तेरा बाप देखो लास्ट वोर्डिंग है तुमारे लिए तुमारे बाप को बुला यहां पे समझा तेरे बाप को बुला ले बुला ले जन्दी बुला ले मैंने इसा क्या पाप किया है मेरी शादी नहीं होगी क्या वो गौतम वो दुनों ही क्या बोलते हैं सुपरस्टार्स जिहादी लोग लगता है इस जन्द में मेरी शादी नहीं होने वाली पूपू चाशा को बुलाओ बापा को बुलाओ दिमाग का दही मत करो पापा को बलाओ चाशा को बुलाओ पूरी दुनिया को बुलाओ मैंने डिसेट कर लिया मेरी शादी नहीं हो सकती मुझे शादी नहीं करनी है मुझे शादी नहीं चाहिए नहीं चाहिए मुझे शादी रुप के भाई जा वुआ यार इस तरह मुँमे उंगली डाल के सोच रहा है अरे तेरा कॉंपटिटर मैदान चोड़ कर भाग गया है सुन अब उसे शादी नहीं करनी अब तेरी लेंट क्लियर है वो बात नहीं है मैं उस डील के बारे में सोच रहा था अभी तक वो डील नहीं हुई है तो फिर से शादी करने के लिए मन में चाहत के बीज बोने होंगे इस ट्विस्ट में इस लिंक में इस प्रॉब्लम में सब तो तुमने क्लियर कर दिया यार येस अरे बता ना यार हस ती उरा है मेरे भाई बता दे अब तेरा अगला कदम क्या होगा अपना काम हो गया चाचा कैसे? वहाँ देगो अब देगो इस लोंगी बाबा को तेरी एक-एक बाद का पता है तेरा चोटा भाइप आगल है ना तेरा चाचा एक नमबर का कमीना है बाबा आई यह बाबा आपको अक्सिजन की निलता है पहले उस प्राब्लम वाले लूंगी को लेकर आगे आओ यह क्या हो रहा है बाबा मौका लिए बिना कुंडली नहीं देखते इस लूंगी में वो योग नहीं है कैसा योग नहीं है शादी का योग नहीं है मुझे में शादी की सारी क्वालिफिकेशन्स है बैटरी में चार्जिंग नहीं है तो आईफोन लो या चाइन आफोन लो क्या फरक पड़ता है इस लूंगी से जिस लूंगी को प्रॉब्लम है उस लूंगी को लेकर आओ इस लूंगी में पावर जदा है, तेवर जदा है और लाइट जदा है इस लूंगी के साथ तुम्हें बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है दुनिया में औरतों के लिए बहुत लडाई जगड़े हुए है अब उस लूंगी को लेकर आओ लूंगी के बारे में तुम्हें बड़ी अच्छी जानकारी है मैंने जो लूंगी पहनी है ना, उसे देखोगे तो कन्फ्यूज हो जाओगे ये लूंगी तो आउटडेटेट हो गया है रे, ये तो सूख गया है रस्ती पर लटकाने के सिवा इसका कोई काम नहीं है इस लूंगी का राम नाम जपना ही अच्छा रहे है बाबा, पप्पू बहुत दुखी है, इसकी शादी का योग है या नहीं बताईए है न, अगर ये साथ मरे हुए लूंगी का नाम ले लेगा, तो इसकी लूंगी का काम हो जाएगा नमबर वन, फाइफ अदर, नमबर टू, भाई के पिता जी, नमबर थ्री, मेरे पिता जी, नमबर फोर, नमबर बाकी के बचे हुए तीन लूंगी ऊपर जाएंगे, तभी इसकी शादी हो सकती है पापा को बुलाओ, चाचा को बुलाओ बाबा, मेरी शादी नहीं हुई, तो कुई बात नहीं लेकिन, मेरी वज़्ज़ से, दादा की लाइफ को रिस्प नहीं होना चाहिए देखो पपू, पहले उन लोगों को यहाँ बुलाओ, लाख लूंगी की दुआओं के साथ मैं उन्हें बचाओंगा, फिर तुम्हारी शादी होगी यह सब देखकर तु मुझे डर लग रहा है बाबा पहले इस लूंगी का भय भगाना होगा पेरी सच्चे परम भग रंधीता लूंगी को बुलाओ पेरी है सारी दुनिया ये दिवानी तैनों से गोली चला दू मैं नशीली हूं मैं हूं पिंकिये हूं मैं हूं पिंकिये हां मेरे जैसे कोई नहीं मस्त मेरे चल्वे दीवाने मेरे पीछे लफ्र राइट घुमे हर दिल में जला दू प्यार की लाइड दिम दू मैं हूं पिंकिये मैं हूं क्यूति जादू चला ये ये मेरी फियुटि मैं हूं होटी मैं हूं नोटि सारे आशिकों की नींदे मैंने लूटि आँ एंदे गाद लूटि मंट gras यह दिल हुआ आवारा मैं तेरे इश्क कमारा मैं तेरे थेसी आदा में जादू है भरा मैं आशुक हुआ तेरा दीवाना हुआ तेरा तेरे जल्बो का जादू है छाया मुझस mm अरे आजा मेरे दिल में जाने काम-काम वेल्कम अरे मैं हूँ पिंकी, मैं हूँ क्यूटी, जादु छाहे सप्पे मेरे बेउटी रह, यह आदा होटी, अरे मैं हूँ नोटी, आशीको की नींदे मैंने लूटी आजा प्यार देदू, अर्मा पूरा करदू, दिल वालो मदवालो, यह शाम सुहानी करदू, प्यार का मजा देदू, सपिछ तुछ पे लुटादू, यह जल्वा, ओ माही, तुछ पे लुटादू जादू यह तेरा जल्वा ऐसा छाया, बल्ला, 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 मैं हूँ रेडी, हाद कर ले मस्ती, लेके जा तू दिल मेरा, ओ बेई बे मैं हूँ पिंके, मैं हूँ क्यूटी, जादू चलाए ये मेरी ब्यूती, मैं हूँ होटी, अर मैं हूँ नौटी, सारे आशिकों की निंदे मैंने लूटी किसको भीजरा था, बता किसको भीजरा था किसको भीजरा था? किसको भीजरा हुँ किसको भीजरा, बता कि देए लुक जादू कि अनान टृट्स पूरा कि हम ढधिन मेंगी झालोफ्टू झालोफू जा झालोफू झालोफू जालोफू प्रटकाव झालोफू कर दो में बुछ कि अगए कि अन्यूigorु कि अन्यू़िय plag जो जो ए जो कर दो लेव ब मैं करो खी मैं आ anytime गुाय को प्लोर विर्टा कर ओिर ईोला वा आया उ थ혜 खार, दी में जर करो जomed on कि लेए उख़ वेपा वो फए खिर राय को राई ह कि गया Tell कि पेर्ञ इष्ष्ट सता Wiस लो को सकते जिर्ञ्ट सिंसु भैजमिमण तो हिश्बग को सिंसु भैज दो जिर जिर्ञ्ट घडिखित जिर्ञ Suddenly क्या हो रहा है उदर याजे देपो क्या क्या है कि बबबर को मारा छोटू को टॉर्चर किया और तुझे भी खत्म करने वाला हूं मैं धापी जोदी करने गंती करता है तो उसे सजा दे सका हूं मैं करने फिर्चर कि आप है बहुत ज्यादा हुआ तो हाथ पैर तोड़ सकते। पर जान से मार देना समझ में नहीं आया। उसके क्या जरूरत थी। प्यार के लिए पिताजी। एक लड़की के प्यार के लिए। सिर्फ एक लड़की के प्यार के लिए। किसी को मार डालोगे। हाँ मार डालूँगा मैं प्यार के लिए मार डालूँगा लेकिन उस लड़की के प्यार के लिए नहीं मेरे छोटे भाई अजय के लिए मेरी माँ के प्यार के लिए टेंडर के लिए मैं शहर गया था फिर अज्जाय का चेस कॉंपिटिशन देखने के लिए कॉलकाता गया था फिर पीर चाहल इन दोर तुम्ता तैसelle दोर्जिशन देखने के लिए अजएागी प्रभए अénाशनेश्ट्च सफंपिश्डिय को मुझा ओ। तुआ प्रॉप्राइब बॉस्टू अमस्विश्टू प्लीज़ नियुक्तू अजेब अजेब हलो अजेब अवाज आरीए भाई आपको सुनाई दे रहा है क्या अजेब हलो हलो वह रस्षटू क्लिस्टू आजेब क्लिस्टू अमस्टू आज़ अमस्टू आजिब मस्टू आज़ हाँ प्राइब दो happy journey my friend तेरा नाम क्या है बेटा अजय कहां से आया हूँ आइद्राबाद ओ मैंने पहला मंडरों ही किया था नेशनल यूज चेस चैंप्येंशिप मुझे भी चेस के लवह अच्छा लगता है पता है क्यों उसमें मारना पड़ता है ना गलत मत देखो गलत मत सुन गलत मत बोलो कि तुम्हारे टीचर ने शिखाया नहीं क्या मेरे भाइया कहते हैं गलत मत देखो गलत होने मत दो और गलती करने कर सकता है यह क्या कर दिया हम अपना काम कर रहे थे यह बीच में आ गया इसलिए तो क्यों मासूम बच्चों को मारों गया इसने मारती हुए हमें देख लिया था इसलिए यह मारा गया अब तुमने इसे मारती हुए देख लिया इसलिए तुम भी आ माज exclusively कर दो करन्किन से झाला हुए जपल दो कर दो कर दो कर दो कर लो कर दो मा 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 इसब क्या है गोदब गोदब अजे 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 भाया अजे भाया तुछ नहीं होगा भाया अजे अजे मैं तुछ पलाव जे अजे मैं अजे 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 मा गौतम वोलो कौन थे मा मैं नहीं जानती क्यों मारा यह भी नहीं जानती और नहीं यह जानती हूँ कि उन्होने आज यको क्यों मारा मेरी आखों के सामने मार दिया उनके लिए इंसान की जैन की कोई कीमत नहीं आद्मिंवर जान्वन में कोई फरक नहीं दिखता हुने इन्सान को इस तरह मारने का उन्हें कोई आप नहीं है गौत्ब उन्हें मार डालो मा ने कहा उन लोगों को मार दो क्या ये घलत है? लेकिन मैं उनके बारे में कुछ नहीं जाता था कोई सुराग ढूनने के लिए मैं फिर से उसी चेखे गया वह मुझे आजय का फोन मिला उसमें रेकॉर्डड विडियो से सारी बात साफ हो गई वो लो कौन है? कहां मिलेंगे? ये ढूनने के लिए मैंने पूरा कॉलकाता शेहर चान मा जिनको भी उनके बारे में पूछता था वो एक ही जवाब दे दे थे कि हमें नहीं पता फिर मुझे पता चला कि मेरे टागेट का नाम दादा है और उसे आसान मौत नहीं दूंगा उसे तड़पा तड़पा के माम कर और फिर मैंने पता लगा कि दादा की हाइदराबाद लिंक का नाम बब्बू है और उसे खूनने में मैंने मेरे प्यार की मदद ली मैंने नंदिनी के डैड से मुलाकात की उन्हें लगता है यह मैं प्यार के लिए कर रहा हूँ बगर मैं अपना पदला पूरा कर रहा हूँ उसके बाद मैं शिकार पर निकला रहा हूँ इतना कुछ हो गया लेकिन एक बात भी तुम लोगों ने मुझे नहीं बताई बताने की हिबमत ही नहीं हुई मैंने सोचा आपको ना बताना ही अच्छा होगा मुझे लगा अगर मैंने आपको बता दिया तो शायद आप परदाश्ट नहीं कर पाऊगे इतनी बड़ी बात तुम लोगों ने मुझे से चोपा कर रखी क्यों तिर्फ इसलिए कि टेंचन में मुझे कुछ नहीं हो जाए ऐसा कुछ नहीं है जी जब तक तुम जिन्दा हो मुझे कुछ भी नहीं हो सकता है कुछ नहीं हो सकता है मुझे कुछ नहीं हो अजे वो अभी मरा नहीं है इंतजार कर रहा है कि उसका भाई उसके हत्यारों से बदला लेगा जरूर बदला लेगा वो मरा नहीं है अभी कि अभी नहीं मरा है। गलत मत देखो, गलत मत सुनों और गलत मत बोलों. ऐसा गांधि जी ने कहा था. गलत होते वेड चुप मत रहो, ऐसा कौतम ने कहा. मुझे मारने की काफी कोशिश कर रहे हो. मेरे रायट हेंड को बारा, मेरे भाई को मारा, और मेरे बेटे को परिशान क कि मैं जिस रास्ते पर चलता हूं उसे तुम क्लोज़ करते हो तुमने से पंगा ली मुझे है कैसे पता चला सोच के सोच के कंफूज हो रहे हैं मुझे सब पता चल गया कि ग्या मस तब मैं भी घेलूगा तुम्हारी प्रेमिका के साथ बुसके जान जाएगी या नहीं जाओ जाओ जल्दी जाओ टाइम नहीं है गेम स्टार्ट्स नाओ तु ये आओ आओ कहकर मुझे नहीं बुला रहा है अपनी मौत को ललका रहा है तुझे जो हत्यार पसंद है वो लेकर तयार रहना चाकू दल्वार बंदूग जो चाहे रख ले अब मौत तेरी तरफ आ रही है तु रोक सके तो रोक कर दिखा आज चाहे तुझे भगवान भी बना दे दे पर तेरी मौत नहीं टलने वाली पर तेरी मौत रहा है नंदे न? नंदे न? नंदे तुम्हारा प्रेमी हमारा पैर के नीचे है अपड़ला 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 बेटा चोटो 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 बात हाँ अपड़ला खशो बात कर दो झांक, पांक, कीजा जो झाहाँ हून मा cleanup नहैं की है इन जा हम व Nea म Cold कीजा वर खाई कीजा आए करिए करिए कर झाल कि अजय को पुआ है उट उट ना उट उट बिटा उट झाल